So hello guys welcome back to my YouTube channel. आज लेकर आया हूँ आपके लिए बहुत ही खास वीडियो। वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Safari के बारे में। दोस्तों प्लीज कमेंट सेक्शन में बताएँ गाड़ी किस तरह की लग रही है आपको, जो कि एक सेवन सीटर गाड़ी है। और ये गाड़ी की फ्रंट लुक्स जो कि एलईडी डीआरएल के साथ, और नीचे मिलता है आपको हेडलैम्प्स, और फ्रंट में मिलता है आपको कैमरा। दिखा देता हूँ आपको, जो लोगों के बिल्कुल नीचे इंस्टॉल किया गया है, सेंसर प्लस कैमरा। तो ये देखिए लोगों के बिल्कुल नीचे आपको मिल रहा है कैमरा, जो कि 360 डिग्री कैमरा का काम करता है। नंबर ऑफ कैमरा इसमें आपको फोर मिलते हैं, एक फ्रंट में, एक रेयर में और दो ओ के बिल्कुल नीचे। उसके साथ साथ फ्रंट आपको स्किड प्लेट मिल जाती है, जो कि कहीं ना कहीं एक स्पोर्टियर लुक देती है इस गाड़ी को, ब्रॉड लुक देती है, बहुत ही शानदार गाड़ी। दोस्तों अच्छी बात इसमें यह है कि ये गाड़ी में जो स्ट्रक्चर यूज किया जाता है वो ओमेगा आर्क स्ट्रक्चर यूज किया जाता है, जो कि लिया गया है लैंड रोवर से, इसीलिए इस गाड़ी का प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। और अदरवाइज हम बात करेंगे डिसअपॉइंटिंग चीज़ इसमें कहीं ना कहीं रहती है कि इस गाड़ी का प्राइस जो है वो सोलह लाख उन्नीस हज़ार से शुरू होकर सत्ताईस लाख तक जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लगता है। ये Safari की बैजिंग और ये गाड़ी का O R V M outside rear view mirror, इसके नीचे आपको कैमरा मिलता है। और ये टर्न इंडिकेटर जो कि एलईडी मिलते हैं आपको, टर्न करते समय आपको हेल्प करेंगे। और 205 एम एम की गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। और ये गाड़ी का डोर हैंडल जो कि स्मार्ट कीलेस एंट्री के साथ सेंसर आपको मिल जाता है इसमें। और ले चलता हूँ गाड़ी के इंटीरियर की तरफ, तो मल्टी कलर आपको इंटीरियर मिलता है और बहुत ही प्रीमियम इंटीरियर आपको मिलने वाला है Tata Safari में। इस गाड़ी का इंटीरियर देख के आप इस, आपको इस गाड़ी से प्यार जरूर हो जाएगा दोस्तों। ये अंदर से एडजस्ट हो जाएंगे ओ आर वी एम। और ये इंटीरियर जो कि फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील आपको मिलता है, लेदराइट सीट्स और मैनुअली एडजस्टेबल सीट आपको मिलेगी। टेन इंचेस की स्क्रीन मिलती है इसमें, जिसमें ऑडियो, नेविगेशन, एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करेगी। ले चलता हूँ रियर सीट की तरफ आपको। तो रियर सीट्स पे आपको क्या क्या मिलने वाला है, डोर ट्रिम्स पे ये लेदराइट्स ट्रिम्स आपको मिल रही है और थोड़ा सिल्वर का भी यूज किया गया है इसमें, ग्रैब डोर हैंडल और बॉटल होल्डर और रियर शेड्स आपको मिल जाएगी, कर्टन्स जो कि कहना कि प्रीमियम फील करवाता है आपको। और इतनी रेंज में ये होना बहुत ज़रूरी भी था। ये गाड़ी की रियर सीट काफ़ी लंबी और चौड़ी, कुशनिंग भी काफ़ी अच्छी लग रही है इस सीट की। और ये दो ऑक्सिलरी सॉकेट आपको मिल जाती है, एक टाइप सी मिल जाएगी और एक आपको नॉर्मल मिलती है। और ऊपर मिल जाता है आपको आर्मरेस्ट फ्रंट टू सीट्स के बीच में। ले चलता हूँ गाड़ी की लास्ट सीट की तरफ।
हेडरेस्ट जो उसके एडजस्टेबल है, और पर लास्ट सीट जो है वो बच्चों के लिए तो बहुत ही कंफर्टेबल रहने वाली है शायद, बट अडल्ट अगर जा रहे हैं, ट्रैवल कर रहे हैं तो शायद वो थोड़ी दिक्कत कर सकता है। ये पैनोरामिक सनरूफ जो कि अट्रैक्टिंग फीचर है इस गाड़ी का। पहले की टाटा से कंपेयर करें तो आप टाटा में आपको दिन रात का अंतर नजर देखने को मिलेगा। दोबारा दिखा रहा हूँ आप गाड़ी का इंटीरियर आपको। गाड़ी जो है फीचर लोडेड गाड़ी है, ये पूरे फीचर आपको इस गाड़ी में मिलते हैं एडवेंचर प्लस मॉडल में, क्योंकि इसमें ऑटो होल्ड आपको मिलता है, एयर प्योरीफायर मिलता है, इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक आपको मिलती है, और उसके साथ साथ आपको मिलता है वॉइस असिस्टेड मूड लाइटनिंग और sunroof, rain sensing wipers, wireless charger, इस तरह के सारे फीचर आपको मिलते हैं एडवेंचर प्लस मॉडल में। माइलेज इस गाड़ी की जो कंपनी क्लेम करती है वो 16 से 17 किलोमीटर तक की क्लेम करती है, पर प्रैक्टिकल आपको 12 तक शायद मिल पाएगी, क्योंकि ना कि ये 2 लीटर का इंजन है, क्रायोटेक इंजन यूज़ किया गया है जो कि ऑलरेडी जीप कंपास में यूज़ किया जा रहा है, जो पावर जनरेट करता है 170 bhp की और 350 एनएम की टॉर्क। ये गाड़ी के रियर, जिसमें कैमरा मिल जाता है आपको रियर में, और 7 सीटर ये गाड़ी है दोस्तों, तो इसमें इतना ज़्यादा स्पेस आपको नहीं मिलने वाला है, बट अगर आप 5 लोग जा रहे हैं तो कहीं ना कहीं सीट फोल्ड करके अच्छा स्पेस आपको मिल जाएगा। और ये रियर अंडर रन, तो कुछ इस तरह का रियर लुक और स्पेस आपको मिलता है Tata Safari में। और लास्ट सीट पे आपको एसी वेंट्स भी मिल जाएंगे, जो कि कहीं ना कहीं होने भी चाहिए थे। तो दोस्तों ये है रियर स्किड प्लेट जो स्पोर्टी लुक देता है और अंडर बॉडी आपको स्पेयर व्हील मिलता है। तो एक छोटी सी वीडियो मैंने बनाई थी दोस्तों, ताकि आप एक छोटा सा वॉक अराउंड कर सके Tata Safari का। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, share करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.